नमस्कार मित्रों, भगवान से कामना है आप सभी लोग स्वस्थ हों, प्रसन्न हों। ईश्वर आपकी समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति करें, क्योंकि ईश्वर के द्वारा ही सारी मनोकामनाओं की पूर्ति होना है। और जब व्यक्ति की कामनाओं की पूर्ति नहीं होती है तो उसका मन उदास हो जाता है और वह अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर नहीं रह पाता है। इसलिए हमारी कामना है कि आप सभी की इच्छाओं की पूर्ति भगवान करें और आप अपने अपने जीवन में सफल हों। जैसा कि आपको पता है कि मैं हमेशा अपने खेतों पर ही रहा करता हूँ। तो देखिए, इस समय मैं अपने खेत में हूँ। आप देख सकते हैं कि आपको पीछे भी दिखलाई पड़ रहा होगा कि मेरा खेत है। ये भी देखिए, ये मेरा खेत है। इसी में आ, अभी मैंने सरसों लगाई हुई है। आप देखिए, सरसों काफ़ी बड़ी हो रही है और अब इसमें पानी की आवश्यकता है। इसमें एक से दो दिन के भीतर पानी लग जाना चाहिए। ये लगभग पच्चीस दिन की फसल हो चुकी है और अब इसमें पानी लग जाएगा तो ये फसल ग्रोथ पकड़ जाएगी। जब हमने इसकी बुवाई की थी तो लगभग दो किलो बीज एक एकड़ के लिए और बीस किलो डीएपी की मात्रा रखी थी। अब जब ये पानी लग जाएगा तो उसके बाद इसमें यूरिया करीब तीस से पैंतीस किलो और पाँच किलो सल्फर मिला करके उसका छिड़काव करेंगे। सल्फर से सरसों में तेल की मात्रा बढ़ जाया करती है और तेल से ही इसका वज़न बढ़ता है। आप सभी लोगों को ये जानकारी कैसी लगी आप अपने कमेंट के माध्यम से बताइएगा। और जहाँ तक हो सके तो आप मेरे इस चैनल को सभी को शेयर करें, जिससे कि मेरा मनोबल बढ़ा रहे और मुझे अगले वीडियो के लिए बल प्राप्त हो। जब आप लोग कोई प्रतिक्रिया नहीं देते हैं तब ऐसा लगता है कि जैसे आपने केवल एक फॉर्मेलिटी के तौर पर वीडियो को देख लिया। इसलिए आपको यदि कुछ भी अच्छा ना लगे तो उसके बारे में ज़रूर मुझे बताएं, जिससे मैं ये जान सकूं कि मेरे इस वीडियो में क्या कमी है। इसलिए आप दोनों, आप लोगों से हाथ जोड़ करके प्रार्थना है कि जो भी कमियां हों कृपया मुझे बताएं, क्योंकि आप भी अब मेरे निवेदन है कि आप कृपा करके ज़रूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोगों को नमस्कार।